नमस्कार साथियों, मैं आया हूं आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करने, जिसे सुनने के बाद शायद आपका नजरिया भारत छोड़ो आंदोलन और quit india movement के विषय पर बदल सकता है। 8 अगस्त 1942 मुंबई के ग्वालिया टैंक में कांग्रेस के सारे लीडर्स इकट्ठा होते हैं एक संघर्ष का ऐलान करने, एक आखिरी संघर्ष जो अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ होने वाला था, जिसमें हजारों की भीड़ गांधी जी का भाषण सुनने आई थी। उसमें गांधी जी उनसे कहते हैं कि आप लोग अपने आप को आजाद समझे, अंग्रेजों का गुलाम मत समझे। अब हम अंग्रेजों के नीचे दब के नहीं रह सकते, हमें चाहिए पूर्ण स्वराज। मैं आपको एक मंत्र देता हूं, इसे अपने दिल में बसा लो और हर सांस के साथ उसे कहना, करो या मरो। अब या तो हम इंडिया को आजाद देखेंगे या तो इस कोशिश में मर जाएंगे, लेकिन एक भी दिन और इस गुलामी में नहीं जिएंगे। और ऐसे शुरू होता है भारत छोड़ो आंदोलन। परंतु क्यों? इसके कारण तो बहुत थे, बट क्या उसमें से जापानीज इन्वेजन के थ्रेट्स या खुद को बचाने के लिए इसकी शुरुआत किया गया था? आज इस वीडियो में हम यही विषय पर चर्चा करेंगे। बट उससे पहले आपके लिए एक अनाउंसमेंट है theIAShub की तरफ से कि हमने एक WhatsApp चैनल लॉन्च किया है जिस पर सारे ही इंफॉर्मेशन, हमारे फ्री रिसोर्सेज सब इस पे अवेलेबल होते हैं एट द टाइमली मैनर। आपको हमसे और ज्यादा जुड़े रहने के लिए ये चैनल की शुरुआत करी गई है। So for doing that and to be much more informed, connect with the channel as soon as possible. Now coming back to discussing our main topic कि क्या quit india movement की शुरुआत जापानीज थ्रेट्स की वजह से हुए, क्या उनके डर से हुए, तो let us just understand उसके उस पर्टिकुलर समय पे क्या इवेंट्स चल रहे थे। उस पर्टिकुलर समय पे वर्ल्ड वॉर टू चल रहा था and during that time Japan जो है वो अलग-अलग एरियाज पर साउथ ईस्ट एशिया के अंदर एक्सपांशन कर रहा था और अपने एरियाज बढ़ा रहा था। 7 दिसंबर 1941 को उसने एक बड़ा हमला किया यूएसए के पर्ल हार्बर पे एंड उसी के साथ वो वर्ल्ड वॉर टू में जर्मनी वाले ग्रुप के साथ जुड़ गया। एंड ऐसे साउथ ईस्ट एशिया में बहुत सारे ब्रिटेन के कॉलोनीज थे क्योंकि ब्रिटेन जर्मनी के खिलाफ लड़ रहा था। इन ब्रिटेन कॉलोनीज के ऊपर जाहिर सी बात है फिर Japan हमला करने लग गया और इन्हीं हमलों में उसने बहुत सारे एरियाज के ऊपर कब्जा कर लिया। That is China, Philippines, Korea, Malay peninsula, Indonesia, ये सारे ही एरियाज के ऊपर ये कब्जा करते चले गया। अब गांधी जी जापानियों से जुड़े हुए दो कारणों के वजह से quit india movement की शुरुआत करते हैं। सबसे पहला तो ये, ये मानते थे जापानियों को हिंदुस्तान से कोई दुश्मनी नहीं है, उन्हें अंग्रेजों से है, और क्योंकि अंग्रेज भारत में हैं तो Japan भारत पर भी आक्रमण कर सकता है, इसीलिए अंग्रेजों को भारत से निकालना पड़ेगा। यह पहला कारण था। दूसरा कारण यह था कि Japan, मैंने अभी आपको बताया कि Japan ने बहुत सारे साउथ ईस्ट एशिया के जो एरियाज है उसके ऊपर इसने कब्जा कर लिया। अब Japan जब भी इन एरियाज पर कब्जा करता था वहां पर इसने बहुत सारे एट्रोसिटीज करे जो इंसानियत के पूरे मतलब को ही नकार देता है। और आज भी Japan उस समय पे किए जाने वाले एट्रोसिटीज से शर्मिंदा है, उनके हरकतों से शर्मिंदा है। इसी कारण गांधी जी quit india movement की शुरुआत करते हैं, क्योंकि उन्हें पता था कि अगर Japan यहां से अगर वो इंडिया की तरफ आ जाएगा तो जाहिर सी बात है कि वो इंडिया के अंदर भी वही सारे एट्रोसिटीज करेगा। अगर उन एट्रोसिटीज के विषय में मैं बात करूं तो सबसे पहला, Japan जब एक्सपांशन कर रहा था वो थ्री ऑल का पॉलिसी फॉलो कर रहा था, kill all, loot all and burn all. इस पर्टिकुलर पॉलिसी के तहत उन्होंने बहुत सारे एरियाज के अंदर जब कब्जा कर रहे थे तो बहुत सारे गुलाम भी बनाए और उन गुलामों में इन्होंने महिलाओं को सबसे ज्यादा गुलाम बनाया। अगर एस्टिमेट्स की माने तो लगभग एक से दो लाख महिलाओं को इन्होंने गुलाम बनाया, उनका रेप किया, दे सेट अप ब्रॉथल्स। इसके अलावा उन्होंने सेक्सुअल स्लेवरी की भी शुरुआत करी। और अचंभित करने वाली बात यह है कि इनका सबसे मेजर टारगेट जो होता था ना वो हाई स्कूल होता था, क्योंकि हाई स्कूल्स में ही नाबालिग लड़कियां पढ़ती थी और वहीं से ये लोग अगवा करते थे। अब यही सेम चीज इन्होंने चाइना के अंदर किया, इंडोनेशिया, कोरिया, ऐसे बहुत सारे महिलाओं को इन्होंने अगवा करके उनका daily, every day they used to rape them up, they used to kill them, ठीक है, एंड छह छह आठ महीने बाद उन्हें मार दिया जाता था जब उनका यूज खत्म हो जाता था। सो ये इस लेवल का एट्रोसिटी था महिलाओं के प्रति इनका। इसके अलावा इनकी हद और ज्यादा बढ़ जाती है। ये इन्होंने एक यूनिट की शुरुआत करी थी, that is the unit 731। इसके अंदर बहुत सारे जो, जो जापानी लोग थे वो जीवित इंसानों के ऊपर लाइव टेस्टिंग करते थे। वो उनके अंदर डिजीजेस, वायरसेस डालते थे एंड वो देखते थे कि किस हिसाब से वो डिजीज उस इंसानी शरीर के ऊपर फैलता है, उसका क्या इंपैक्ट होता है। ये लोग जीवित लोगों को काटते थे और देखते थे कि क्या जो ऑर्गन्स है अंदर कैसे चल रहे हैं, उसका क्या फंक्शंस होते हैं। ये इंसानी शरीर के एक्सट्रीम्स को भी समझना चाहते थे। इन लोग, जापानी लोग इंसानों को नेकेड ठंडी में भेज देते थे और उनके हाथ बर्फ से जमा देते थे, पैर बर्फ से जमा देते थे। ऐसे करके अलग-अलग एक्सपेरिमेंट्स करे गए। उनको पॉइजन देके देखा गया कि कितना पॉइजन कितना फास्ट रिएक्ट कर रहा है, कौन सा पॉइजन फास्ट रिएक्ट कर रहा है। उनको जिंदा काटा गया, उनको बर्न किया गया। इस लेवल के एट्रोसिटीज करे गए थे बाय द जापानीज पीपल। एक एस्टिमेट ये भी है कि इन्होंने, जापानियों ने, ये कैनिबल्स थे, इन्होंने इंडियन सोल्जर्स जो ब्रिटिश इंडियन आर्मी के लिए लड़ रहे थे साउथ ईस्ट एशिया में, जब इन सोल्जर्स को इन्होंने गिरफ्तार किया तो इन सोल्जर्स को इन्होंने खा लिया। They cut them and they eat them. ये भी रिपोर्ट्स आते हैं। और ये एट्रोसिटीज गांधी इंडिया में नहीं चाहते थे, क्योंकि उन्हें पता था कि अंग्रेज तो भाग जाएंगे और हमें खुद को बचाना पड़ेगा, और इसीलिए एक इंडिपेंडेंट इंडिया होना बहुत जरूरी है, क्योंकि एक स्वतंत्र भारत सशक्त भारत बन सकता है और अपनी सुरक्षा कर सकता है। इसी वजह से quit india movement की लॉन्च हुई थी। तो ये था एक सबसे महत्वपूर्ण कारण जिसके वजह से गांधी ने quit india movement की शुरुआत करी थी। इसके अलावा अन्य कारण क्या थे ये आप कमेंट करके इस पर्टिकुलर सेशन पे जरूर बताएं। With this I thank you for watching this particular session.